गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, श्री गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। मित्रों, जय माता दी। आज के वीडियो में हम आपको इंदिरा एकादशी व्रत के शुभ मुहूर्त एवं पूजा विधान की संपूर्ण जानकारी देंगे। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज वीडियो शुरू करने के पहले मिश्रा ज्योतिष केंद्र को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और बेल आइकन की घंटी बजा दें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए महत्वपूर्ण है। श्री कृष्ण भगवान से युधिष्ठिर जी ने पूछा कि हे माधव, इंदिरा एकादशी व्रत किसको कहते हैं? इस पर मधुसूदन ने जवाब देते हुए कहा, हे युधिष्ठिर, अश्विनी मास अर्थात कुवार के महीने में पड़ने वाली कृष्ण पक्ष की एकादशी को इंदिरा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस व्रत को करने से सात पीढ़ियां तर जाती हैं, पूर्वज तृप्त हो जाते हैं। इस व्रत को करने वाला व्यक्ति स्वयं मोक्ष को प्राप्त करता है। वह अपने सभी पितरों का उद्धार करके उन्हें भी दिव्य लोक में प्रवेश का अधिकारी बना देता है। सतयुग में महिष्मती देश के राजा इंद्रसेन प्रतापी और धर्म महात्मा राजा थे। उनके राज में प्रजा सुखी थी। इंद्रसेन के राज में धन और धान किसी चीज की कमी नहीं थी और वे विष्णु भगवान के परम भक्त थे। एक दिन नारद मुनि उनकी सभा में पधारे। उनको देखते हुए राजा उठ के खड़ा हो गया, हाथ जोड़कर, और नारद मुनि को सम्मान के साथ आसन दिया। राजा ने नारद मुनि से हालचाल पूछा। नारद जी ने जवाब देते हुए कहा, राजन, सब कुछ तो ठीक है, लेकिन आपके पिताजी पूर्व जन्मों की कुछ गलतियों के कारण यमलोक में पड़े घोर यातनाएं भोग रहे हैं। यह सुनते ही राजा इंद्रसेन उदास हो गया। तब उसने नारद मुनि से पूछा, हे मुनिवर, कृपा करके आप हमारे पिता की मुक्ति का रास्ता बताइए। नारद जी ने जवाब देते हुए कहा, हे राजन, कुवार के महीने के कृष्ण पक्ष की अर्थात कुवार के महीने के अंधेरे पाख की एकादशी के दिन इंदिरा एकादशी व्रत की कथा सुनो, पढ़ो, व्रत रखो विधि विधान के साथ। इससे आपके पिता की मुक्ति हो जाएगी।
नारद जी का आदेश पालन करते हुए राजा इंद्रसेन ने एकादशी व्रत को रखा, व्रत कथा सुनी और पढ़ी, विधि विधान से श्रद्धापूर्वक व्रत भी किया। व्रत के प्रभाव से आकाश से फूलों की वर्षा हुई और राजा के पिता को गरुड़ यमलोक से स्वर्गलोक को लेकर चले गए। राजा इंद्रसेन भी इस व्रत के प्रभाव से इस लोक में सभी सुखों को भोग कर अंत में स्वर्गलोक को प्राप्त हुए। तो इंदिरा एकादशी व्रत को पढ़ने यानी इंदिरा एकादशी व्रत कथा को पढ़ने सुनने मात्र से ही समस्त पाप कट जाते हैं और अंत में स्वर्ग की प्राप्ति होती है। तो अट्ठाईस सितंबर शनिवार दो हज़ार चौबीस को व्रत की शुभ मुहूर्त है। पूजा विधान इसका इस प्रकार है। दैनिक क्रिया से निवृत्त होकर स्नान करके भगवान विष्णु का ध्यान करें। अगर व्रत का आरंभ कर रहे हैं तो दाहिने हाथ में अक्षत, दक्षिणा, मिष्ठान, पुष्प जल लेकर अपनी मनोकामना पूर्ण हेतु संकल्प लें। अपने सामर्थ्य के अनुसार ग्यारह या पूरे साल की छब्बीसों एकादशी व्रत रखें। तुलसी दल चढ़ाएं, अन्य पूजन सामग्री का भी प्रयोग करें। फलाहार या निराहार अपनी अवस्था के अनुसार व्रत रखें। ग्यारह एकादशी या छब्बीसों पूरे साल की एकादशी करने के बाद में उद्यापन करवा दें। हाँ, एक बात ध्यान रखें, अगर पहले आपने संकल्प ले चुके हैं तो फिर दोबारा संकल्प लेने की आपको आवश्यकता नहीं है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो मिश्रा ज्योतिष केंद्र को सब्सक्राइब करें, लाइक करें तथा अपने इष्ट मित्रों में अधिक से अधिक शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। जय माता दी।